सब्सक्राइब टू दे आटो गैंट चैनल है एंड हिट दे बैल आइकन फॉर केट नौटिफाइड इस टैम वेन वी अपलोड़ नीव वीडियो हेलो नमस्कार दोस्तों स्वागत है आपके एक और न्यू फ्रेश वीडियो पे हैं और आज के इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे हीरो एक्सपल्स 200 और हीरो एक्सपल्स 200 ट के बारे में मैं आपको बताऊंगा कि इन दोनों वाइक में क्या कुछ स्पेसिफिकेशन फीचर्स आपको मिल जाते हैं साथ ही में हम लोग यह देखेंगे कि एक्सपल्स 200 ट और एक्सपल्स 200 में क्या डिफरेंस है तो इन सभी टॉपिच पर हम लोग डीटल्स पर बात करेंगे और आगर आपको वीडियो च्छा लगते तो प्लीज इसको लाइ मिल जाएगी मेरी तरफ से तो उसकी भी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी तो चले दोस्तों इस वीडियो को हम लोग शुरू करते हैं दोस्तों Hero Expulse 200T जो है वह Road oriented Bike है और वही Hero Expulse 200 जो है वह Off-Road oriented Bike है तो अगर आपका Purpose Off-Roading करना है तो आप Expulse 200 के साथ जा सकते हैं और वही अगर आपका Road पे ही ज्यादा चलना है तो आप Hero Expulse 200T के साथ जा सकते हैं वीडियो में हम लोग आगे देखेंगे इन दोनों Bikes में आपको क्या कुछ और डिफरेंसेस देखने को मिलते हैं तो पहले हम लोग बात करते हैं Hero Expulse 200T के बारे में तो दोस्तों Hero Expulse 200T में आपको 200cc का engine मिलता है जो कि वही engine है जो आपको Hero Extreme 200R में मिलता है इस engine में आपको 18. 17.4 PS का power मिल जाएगा 8000RPM पे और 17.1 Nm का torque मिल जाएगा 6500RPM पे इसमे air cooling system आपको मिल जाएगा और इसमें fuel delivery system आपको carburetor type मिल जाएगा इस बाइक में safety के according इसमें आपको single channel ABS मिलेंगे और यह बाइक आएगी 5-speed gearbox के साथ इसमें आपको LED headlamp मिलेंगे और इस बाइक की fuel capacity क बात करें तो 30 liters fuel tank के साथ यह बाइक आएगी और इस बाइक की curve weight होगी 150 kg तो दोस्तों यह उसके कुछ specifications हो गया है और इसके अगर हम लोग suspension setup की बात करें तो front में आपको telescopic front focus मिल जाएगे और rear में आपको monoshock with 10 step adjustable gas charge suspension देखने को मिलेगा इसकी अगर हम लोग शैसी type की बा brake जिसके suspensions और इसके chassis की बारे में हो गई और इसके tire size के बारे में हम लोग बात करें तो herox pulse 200T में आपको front में 100 by 80 section के 17 inch के tire मिल जाएंगे और rear में आपको 130 by 70 section के 17 inch के tire मिल जाएंगे disc size की बात करें तो front में जो आपको disc मिलेगी उसकी size होगी 276 mm और rear में जो disc मिलेगी उसकी size होगी 220 mm इसकी जो tires आएंगे वो tubeless होंगे और इसमें आपको alloy wheels देखने को मिलेंगे तो दोस्तों यह होगा इसके brakes और tires के बारे में और इसके instrument console के बारे में बात करें तो इस बाइ मिलेगा तो दोस्तों यह कुछ features हो गई इस bike hero x pulse 200 T के बारे में अब आम लोग बात करते हैं कि hero x pulse 200 में आपको क्या कुछ features और specifications देखने को मिलेंगे दोस्तों hero x pulse 200 में आपको वही same engine मिल जाता है जो कि hero x pulse 200 T में आता है इन दोनों ही bikes का जो engine है वह hero extreme 200 R से लिया गया है इन दोनों ही engine में आपको same power और same torque मिलेगा और इसमें अगर आप लोग difference की बात करें तो x pulse 200 में fuel injection system मिल जाता है fuel delivery के लिए और वही hero x pulse 200 T में carburetor system मिलता है fuel delivery के लिए जैसा मैंने आपको बताया और दोस्तों इसकी difference यह है कि इस दोनों ही bikes में weight की भी difference है hero x pulse 200 की जो curve weight है वह 154 kg है और x pulse 200 T की जो curve weight है वह 150 kg है यानि x pulse 200 4 kg heavier है as compared to x pulse 200 T और fuel tank capacity दोनों ही bikes की same रह जाती है 13 liters की safety के according x pulse 200 में भी आपको single channel ABS मिलता है और इसका engine 5 speed gearbox के साथ आता है और दोस्ती यह होगा इसके कुछ engines और specifications के बारे में आप इसके sashe और suspension setup की बात करें तो suspension setup और इसकी जो sashe है वो दोनों ही same x pulse 200 T जैसी front में आपको telescopic suspension मिल जाएगा rear में आपको mono shock with 10 step adjustable gas charge suspension मिल जाएगा seat height में difference है दोस्तों जहाँ 200 T की seat height थी वह 799 mm थी वहीं x pulse 200 की seat height है वह 823 mm है और अब इसके tires और brakes की बात करें तो x pulse 200 में आपको front में 90 by 90 section के 21 inch के tire मिलेंगे और rear में 120 by 80 section के 18 inch के tire मिलेंगे disc size दोनों ही bike में आपको same मिल जाएगे 276 mm की front में मिलेगी disc और rear में आपको 220 mm की disc मिलेगी इसके जो wheels होंगे वह spoke होंगे alloy नहीं होंगे और इसमें आपको tubeless tire भी मिल जाएगे अब बात करें इसकी instrument console की तो इसका जो instrument console है वह x pulse 200 T ही जैसा आपको मिलेगा जिसमें आपको bluetooth होगा navigation मिल जाएगा twin trip meters मिल जाएगा tachometer मिलेगा क्योंकि यह off-roading के लिए यह bike बनी है और hero x pulse 200 T जो है उसकी जो front suspension की travel है वह comparatively less है hero x pulse 200 से और इसमें आपको higher set mudguard में मिल जाएगा x pulse 200 में x pulse 200 T के comparison में तो दोस्ते यह इसके कुछ features हो गए और यह इन दोनों ही bikes के मैंने आपको details में बता दिये कि दोनों ही bikes में और क्या कुछ features मिल जाते हैं तब तर के लिए दोस्तों अगर आपके वीडियो अच्छा लगते तो प्लीज इसको like कर दीजिएगा शेयर कर दीजिएगा और मैं चैनल को subscribe नहीं किए तो subscribe बीक कर दीजिएगा thank you